हेलो स्टूडेंट, स्वागत है हमारे चैनल bsc education lectures में। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं bsc 1st year maths 3rd paper. ठीक है, यूनिट फोर्थ का क्वेश्चन है, तो वीडियो के आप लोग एंड तक बने रहिएगा। एंड, uh, वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो please like share and comment जरूर करिएगा। ट्वेंटी का क्वेश्चन है, फोर्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ठीक है, पहले सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। उन सरल रेखाओं के समीकरण ज्ञात कीजिए जिनमें समतल two x plus y minus z is equal to zero तथा Shanku four x square minus y square plus three z square is equal to zero को काटता है। इन रेखाओं के बीच का कोण भी ज्ञात कीजिए। यानी कि पहले अपन को ये बताना है कि सरल रेखाओं का समीकरण क्या है यहाँ पे, और फिर अपन को यहाँ पे कोण भी बताना है। तो सबसे पहले जो कुछ दिया हुआ है वो लिख लेते हैं। समतल का समीकरण two x plus y minus z is equal to zero. ठीक है, और अपन को एक शंकु का समीकरण भी दिया हुआ है, four x square minus y square plus three z square is equal to zero. इसको दे दे अपन इक्वेशन फर्स्ट और इसको दे दे अपन इक्वेशन सेकंड। अब देखो, एक समतल और शंकु का एक प्रतिच्छेद रेखा होती है यहाँ पे, उसको भी अपन यहाँ पे लिखेंगे। एक्स अपॉन एल यानी समतल और शंकु की प्रतिच्छेद, x upon L y upon M is equal to Z upon N. ये आप लोगों के लिए याद होनी चाहिए, समतल और शंकु की परिच्छेद रेखा ये होती है अपन की x upon L is equal to Y upon M तथा Z is equal to N. ठीक है, ये होता है इसका। तो अपन सबसे पहले जो अपन को समतल का समीकरण है और अपन के शंकु का समीकरण, इसको अपन एल एम एन के रूप में बनाएंगे, यानी एक्स के स्थान पे एल, वाई के स्थान पे एम तथा जेड के स्थान पे एन रखेंगे। तो समीकरण एक व दो से, एक व समीकरण दो से, ठीक है, तो two L plus M minus N is equal to zero हो जाएगा। दूसरा हो जाएगा four L square minus M square plus three N square is equal to zero हो जाएगा। ठीक है, देखो समीकरण, अ, जो ये है अपन इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, N is equal to two L plus M. ठीक है, तो समीकरण एक से अपन ऐसा निकाल लेंगे। फिर इसके बाद अपन ये जो इक्वेशन है अपन की, इसको दे देते अपन समीकरण तीन। समीकरण तीन में n is equal to two L plus M रखेंगे।
कहीं भी आप लोग के लिए अगर एक समतल का समीकरण और दूसरा शंकु का समीकरण आए तो आप लोग के लिए ऐसा ही करना है सॉल्व। और आप लोग bsc 1st year के और वीडियोस देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए, क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। ठीक है, समीकरण तीन से क्या रखना है, N is equal to two L plus M, तो फोर एल स्क्वायर ये तो जो कहते हो माइनस एम स्क्वायर ये जो कहते हो प्लस थ्री, एन के स्थान पर अपन टू एल प्लस एम रख देंगे और इसके ऊपर स्क्वायर आ जाएगा और अपना इक्वल टू में क्या है, जीरो है। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं तो four L square minus M square plus three into इसका प्रसार कर देते तो फोर एल स्क्वायर हो जाएगा plus M square plus four L M हो जाएगा। ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब थ्री का अपन अंदर पूरे में मल्टीप्लाई कर देते हैं, four L square minus M square plus three four जा ट्वेल्व एल स्क्वायर हो जाएगा प्लस थ्री एम स्क्वायर हो जाएगा प्लस थ्री फोर जा ट्वेल्व एल एम हो जाएगा इक्वल टू जीरो। अब देखो एल एल वालों को अलग कर लेते हैं और एम एम वालों को जो अपन के जुड़ रहे हैं वो जोड़ लेते हैं और जो घट रहे हैं वो घटा लेते हैं। तो फोर एल स्क्वायर और ट्वेल्व एल स्क्वायर क्या हो जाएगा, sixteen L square, three M square में से एक एम स्क्वायर जाएगा, क्या बचेगा अपन का प्लस का two M square plus twelve L M हो जाएगा। अब इसके अपन गुणनखंड तोड़ेंगे। देखो अब पूरे में से दो कॉमन निकल रहा है, दो कॉमन लेके अपन इस साइड पक्षांतर कर देंगे तो वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा अपन का एट एल स्क्वायर, जब दो कॉमन ले लेंगे, ठीक है, यहाँ पे आएगा अपना एम स्क्वायर या यहाँ पे आ जाएगा six L M is equal to zero. तो अपन का क्या आएगा, eight L square plus M square plus six L M is equal to zero हो जाएगा। अब इसके अपन गुणनखंड तोड़ेंगे। ठीक है, यहाँ से अपन एट एल स्क्वायर, तो अपन को चाहिए क्या, एट चाहिए मल्टीप्लाई में और जोड़ने घटाने से अपन के सिक्स आने चाहिए। तो ऐसा कौन सा वो चार दूनी आठ और चार और दो छह भी होते, तो सिक्स फोर एल एम हो जाएगा प्लस का टू एल एम हो जाएगा और प्लस का अपना M square is equal to zero हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से अपन फोर एल कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा अपन का टू एल प्लस एम आ जाएगा और यहाँ से अपन एम कॉमन ले लेंगे तो आ जाएगा अपन का two L plus M is equal to zero. अब दोनों में से अपन का टू एल प्लस एम आ रहा है तो टू एल प्लस एम निकाल लेते, फिर फोर एल प्लस एम अपना इज इक्वल टू में जीरो आएगा। ठीक है, ठीक है, तो अब देखो या तो अपन लिख सकते two L plus M is equal to zero या four L plus M is equal to zero लिख सकते हैं। जब अपन two L plus M is equal to zero लेंगे यानी समीकरण एक में, समीकरण एक से क्या था अपन का समीकरण एक, नहीं समीकरण तीन जो अपन का था, एक समीकरण चार, देखो एक था अपन की इक्वेशन क्या थी, two L plus M minus N is equal to zero. तो two L plus M is equal to जब जीरो रख देंगे तो एन इज इक्वल टू भी अपना क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है, जब N is equal to zero है तो समीकरण एक से, क्या था अपन का एक्स अपॉन एल, यानी कि अपन लिख सकते हैं यहाँ पे L upon one M upon minus two, क्योंकि यहाँ पे अपन का देखो एम की वैल्यू जब रखेंगे तो अपन का एम माइनस टू और N is equal to zero. तथा जब फोर एल प्लस एम रखेंगे, four L plus M is equal to zero, तब एम इज इक्वल टू अपन क्या ले सकते हैं माइनस फोर एल, ठीक है। तो अपन का जो रेखा का समीकरण होगा समीकरण एक से, वो होगा अपन का L upon one M upon minus four. देखो ये आ रहा ना माइनस फोर, अपन इस साइड ले आएंगे तो अपन का एम माइनस फोर आ जाएगा, is equal to अपना ये हो जाएगा एन अपॉन माइनस का टू हो जाएगा, ठीक है। ये अपन के समीकरण देखो यहाँ से अपन ने two L plus M is equal to zero था, तो अपन यहाँ से क्या निकाल सकते हैं एम इज इक्वल टू निकाल सकते हैं अपन माइनस टू एल। तो एम माइनस टू का अपन इस साइड ले आएंगे तो अपन का एम अपन माइनस टू आ जाएगा। तो ये हो गया अपन के समीकरण अभीष्ट रेखाओं के समीकरण। अतः अपन लिख सकते हैं अतः अभीष्ट रेखाओं के समीकरण L upon one is equal to M upon minus two is equal to N upon zero, या L upon one M is equal to minus four is equal to N upon minus two हो जाएगा। ये हो जाएगा अपन का आंसर। अब अपन को इनके बीच का कोण भी चाहिए है, तो अब कोण के लिए अपन का फॉर्मूला होता है L one into L two M plus M one into M two plus N one into N two upon में इनका अंडर रूट में स्क्वायर लिखना पड़ता है। ये हो जाएगा अपन का L one, L one is equal to क्या हो जाएगा वन, और ये हो जाएगा अपन का M one, M one is equal to हो जाएगा माइनस फोर और N one is equal to हो जाएगा अपन का माइनस टू हो जाएगा। सॉरी यहाँ पे अपना माइनस टू था पहला समीकरण और यहाँ पे अपना जीरो, तो यहाँ पे हो जाएगा अपना जीरो और यहाँ पे हो जाएगा अपन का माइनस टू। तो दूसरे में L two is equal to क्या हो जाएगा वन और M two is equal to क्या हो जाएगा माइनस फोर तथा N two is equal to हो जाएगा अपन का माइनस टू। अब अपन यहाँ के इसका समीकरण निकालते हैं, माना रेखाओं के बीच का कोण कॉस थीटा है, कॉस थीटा है, ठीक है, कॉस लगा लीजिए यहाँ पे अपन cos theta is equal to लिख सकते हैं L one into L two plus M one into M two plus N one into N two upon में हो जाएगा अपन का अंडर रूट एल वन का स्क्वायर प्लस एम वन का स्क्वायर प्लस एन वन का स्क्वायर इंटू अंडर रूट में हो जाएगा अपन का एल टू का स्क्वायर प्लस एम टू का स्क्वायर प्लस एन टू का स्क्वायर, ठीक है। तो अब यहाँ पे सबकी वैल्यू रख देते हैं, तो एल वन यानी वन इंटू वन हो जाएगा, एम वन यानी कि माइनस टू और एम टू यानी कि माइनस फोर हो जाएगा, प्लस एन वन जीरो हो जाएगा और एन टू अपना माइनस टू हो जाएगा अपॉन में वन का स्क्वायर एम वन का स्क्वायर यानी माइनस टू का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर इंटू में अपन इसकी वैल्यू रखते हैं। एल टू का क्या है अपना वन का स्क्वायर प्लस माइनस फोर का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। वन इंटू वन ही रहेगा और यहाँ पे अपना एट हो जाएगा और ये अपना जीरो अपॉन में होगा अपना जीरो इंटू अंडर रूट में रहेगा वन सिक्सटीन प्लस फोर हो जाएगा, यानी ऊपर अपना नाइन आ जाएगा अपॉन में under root five into under root twenty one multiply कर देते हैं तो ये आ जाएगा, ठीक है। कॉस थीटा है अपना ये, कॉस को इस साइड लेंगे तो कॉस इनवर्स हो जाएगा, cos inverse nine upon under root one hundred five हो जाएगा। ये हो जाएगा अपन का आंसर। तो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करेगा। Thank you. इसी प्रकार अगर आप लोग के लिए और भी क्वेश्चन पूछे जाएं समतल और शंकु के रिलेटेड तो आप लोग इसी प्रकार से क्वेश्चन सॉल्व करोगे और जैसे उनके रेखाओं का कोण निकालना पड़ेगा तो ये फॉर्मूला आप लोग याद रखिएगा। Thank you.